डाइट का नियंत्रण अब लोक शिक्षण संचालनालय के पास राज्य शिक्षा केंद्र से मुक्त। राज्य शिक्षा केंद्र से छीनकर अपने अधीन जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान यानी डाइट को संचालित करने जा रहे लोक शिक्षक संचालनालय के समक्ष अनेक चुनौतियां रहेंगी। सालों से भारी विसंगतियों का बोझ झेल रहे इन संस्थानों में न सिर्फ अफसरों को अरसे से जमे शिक्षकों को हटाना होगा, वहीं रात भी देखना होगा कि इन टीचरों ने बच्चों की शिक्षा में कितना गुणात्मक विकास किया है। बताना होगा कि वर्ष 2001 से यह कैडर राज्य शिक्षा केंद्र संभालता रहा है। नियम के अनुसार इसमें प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर और व्याख्याताओं की नियुक्ति उनकी योग्यता के अनुसार करने का प्रावधान है, लेकिन अनेक अयोग्य लोग यहां बैठकर जूनियर होने के बाद सीनियर शिक्षकों को ट्रेनिंग के रूप में शिक्षा देते रहे हैं। जवाबदारों को यह देखना होगा कि मास्टर ट्रेनर्स शिक्षकों को प्रशिक्षण देने योग्य हैं या नहीं। विषय की गहरी समझ रखने वाले शिक्षक को ही फैकल्टी मेंबर बनाया जाता है या फिर पहले की तरह मनमाना राज रहेगा। हालांकि राज्य शिक्षा केंद्र से यह व्यवस्था छीनी गई तब गया है। यह सवाल भी उठे थे कि कुछ लोगों की स्वार्थ पूर्ति नहीं होने के कारण यह कैडर निरस्त किया, पर विभाग दावा करता रहा कि ऐसा नहीं है, क्योंकि राज्य शिक्षा केंद्र प्रतिनियुक्ति की परियोजना है, जबकि सभी डाइट में तबादला से पोस्टिंग वाले संस्थान हैं। हालांकि लोक शिक्षण संचालनालय कमिश्नर अभय वर्मा कहते हैं कि शिक्षा प्रशिक्षण संस्थानों की निगरानी की जा रही है, बेहतर काम चल रहा है। नोटिफिकेशन स्पष्ट परिभाषित नहीं। मप्र राज्य कर्मचारी संघ के अध्यक्ष विश्वजीत सिंह सिसोदिया कहते हैं कि राज्य शिक्षा केंद्र से यह व्यवस्था लोक शिक्षण को देने के लिए शासन ने जो गजट नोटिफिकेशन जारी किया है, उसमें स्पष्ट परिभाषा नहीं दर्शाई गई है। उनका कहना है कि सिर्फ कैडर निरस्ती का उल्लेख है, क्योंकि ऐसा किया गया इसका कारण भी दर्शाया जाना चाहिए। इससे साफ हो रहा है कि मिडिल प्राइमरी शालाओं में शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए स्थापित यह संस्थान ईमानदारी से कार्य नहीं कर पा रहे थे।